नमस्कार साथियों along with all Sumedha Kataria talks की ऊर्जा अपरिमित श्रृंखला की सैंतीसवीं कड़ी में आपका स्वागत है। हम सब में कुछ तो ऐसा होता है जो हमेशा कुछ और की क्रेविंग करता है। अपनी पहचान और अनुभवों से कुछ अलग, मखसूस सा पाने की अजब चाहत। आमतौर पर लोग वैराग्य और Renunciation शब्द सुनकर थोड़ा बेचैनी सी का इजहार करते हैं, पर कुछ फैसिनेशन और चिन्ही सी अवस्था की कहीं इको भी महसूस की जा सकती है। इस गहन विषय पे चिंतन मनन का उद्देश्य भी यही है कि हम क्या दृष्टिकोण रखते हैं Renunciation के प्रति, इसे जाना जाए। Renunciation का अर्थ है कुछ रिलेंक्विश करना, छोड़ देना, त्यजना, सेक्रीफाइस करना जिस पे हमारा मालिकाना हक है, अधिकार है या हमारा कोई एम्बिशन। सामान्यतः Renunciation से अभिप्राय होता है भौतिक सुख सुविधाओं, सहूलतों को आध्यात्मिक उपलब्धि हेतु त्यजना, त्याग कर देना। बशीर बद्र के शब्दों में, महबूब का घर हो कि बुजुर्गों की जमीनें, जो छोड़ दिया फिर उसे मुड़कर नहीं देखा। एक्सट्रीम अर्थ है Renunciation का संन्यास। Renunciation निवृत्ति भी है काम से, दुनियावी कार्यकलापों से। आत्मान्वेषण के दृष्टिकोण से मंथन करने से पता चलता है कि रिनाउंस करना अगर सिर्फ छोड़ना है तो ये एस्केप है, किसी परिस्थिति या स्थिति से भागना। पर अगर यही भाव हमें उठा देता है भौतिक सुखों, वैभव और दुनियावी आकर्षक प्रकल्पों के साथ मोह, आसक्ति, तकलीफदेह जुड़ाव से, तो ये आध्यात्मिक मार्ग पे सशक्त उपलब्धि है, स्पिरिचुअल इवॉल्वमेंट का द्योतक। जिस दिन से चला हूं मेरी मंजिल पे नजर है, आंखों ने कभी मील का पत्थर नहीं देखा। कई सद प्राणियों में बहुत छोटी सी उम्र में ही त्याग का भाव जग जाता है, तो ये प्रत्यक्ष दैविक निमंत्रण होता है, भगवत कृपा। कई जन्म में Renunciation खूब अंधेरे की अवस्था में रोशनी के छेद की मानिंद आवाहन करता है, एक रेफ्यूज, आराम की स्थिति का निमंत्रण। आम जन को असल प्रतीत होने वाले सुख सुविधाएं किसी को त्याज्य प्रतीत होने लगे तो इसमें कोई अबनॉर्मल या असामान्य बात नहीं।
पर त्यजना स्वयं में अंत नहीं, आरंभ है। और अंततोगत्वा जाना कहाँ है इस मार्ग पे चल के, उसकी जानकारी तो साधना और ज्ञान और भक्ति के मार्ग से ही सुलभ होती है। हिंदी की प्रसिद्ध लेखिका राज़ी सेठ ने तत्सम में कहा है, आश्रम की चौहद्दियों के बिना क्या मन संन्यासी नहीं होता? अभिप्राय, दुनिया में रहते हुए, आम जीवन जीते हुए भी इस अवस्था को पाया जा सकता है। साथियों, Renunciation का रास्ता केवल संन्यास मार्ग का ही है, ऐसी सोच उचित नहीं। मुझे क्षमा करें, कुछ अतिशयोक्ति हो अगर मेरे कथन में, पर संन्यास का भी अर्थ वन कंदराओं में जीवन व्यतीत करना, कहीं भाग जाना, सुदूर गुमनाम स्थानों की ओर प्रस्थान करना नहीं है। मन से जब हम उठ जाते हैं और सीख जाते हैं अभ्यास या अंदरूनी गहन इच्छा से बंधनों, आसक्तियों से उठ जाना और शांत अवस्था को पाना जो आनंद की ओर अग्रसर करे हमें, ये मन की अवस्था है। संन्यास उसकी बाहरी परिणति है। हो सकता है हम ज़िंदगी की चुनौतियों को छोड़ छाड़ के इस उम्मीद में सबसे दूर चले जाएँ कि अब हमें दुखों से छुटकारा मिल जाएगा, शांति प्राप्त हो जाएगी। पर अहम यह है कि मन में क्या रहता है, चलता है, वास करता है। बात शारीरिक रूप से दूर चले जाने की नहीं है, अंदर हम कैसा महसूस करते हैं। एट पीस, हैप्पी। अब तो घबरा के ये कहते हैं कि मर जाएँगे, मर के भी सुकून न पाया तो किधर जाएँगे। Renunciation संसार के किसी एक पहलू का त्याग नहीं है। संन्यास समग्र रूप में संसार से निवृत्ति है। यह अभोग, अनासक्ति, अलिप्तता की स्थिति है। यह दुनिया में रहते हुए भी दुनिया का तलबगार न होना है। बाजार से गुजरा हूं, खरीदार नहीं हूं। यह दृश्य में सम्मिलित होने की बजाय दृष्टा होने की स्थिति है। बड़ी मुश्किल से यह स्थिति प्राप्त होती है। थियरी ऑफ ट्रस्टीशिप, जिसका जिक्र पिछले एपिसोड में भी आया था, इसके अनुसार धन के प्रति न्यास वृत्ति अपनाना चाहिए, क्योंकि ये समाज की धरोहर है, उसी को लौटा देना है, अर्थात उसी के कल्याण के लिए यह खर्च किया जाना चाहिए। यदि ऐसा हो जाए तो आर्थिक वैषम्य ही समाप्त हो जाएगा। केवल धरोहर के प्रति भी यह संन्यास भाव रख पाना कितना कठिन है।
Renunciation के प्रति अभिरुचि ज़रूरी नहीं कि दुख में उपजे। ये सही है कि कई बार हमारा तर्क, वितर्क दूसरों द्वारा की गई जजमेंट की ओट में छिप जाता है। कभी हम कह नहीं पाते, कभी सच झूठ के मापदंड मुँह चढ़ाने लगते हैं हमारा। कभी हम बस कुछ भी कहना ही नहीं चाहते, कभी बहस का कोई मुद्दा ही नहीं रहता बाकी। बस स्वीकार, पूर्ण मनेन स्वीकार एकमात्र ऑप्शन बचता है, तब भी मन उठता है। पर तब Renunciation व्यथा के गहरे सागर में द्वीप की तरह एक बचाव, रिलीफ की तरह जान पड़ता है। पर Renunciation का भाव समृद्धि और सुख के साथ रहते हुए भी असर्ट कर सकता है। वास्तव में अवेयरनेस में रहने से प्रतीत होने लगती हैं बहुत सी भौतिक चीजों, रिश्तों, सुख सुविधाओं की असारता, निरर्थकता, अस्थाईपन, और मन चाहने लगता है कि कुछ जो स्थायी हो, नश्वर ना हो, ना खोने वाला हो। ऐसा अक्सर उम्र का काफी हिस्सा बीत जाने के बाद घटित होता है, या गहन संवेदनशीलता से जब हम जिंदगी के बारे में सोचने लगते हैं और अपने असल भीतरी स्व के सवालों से जूझते हैं, उत्तर तलाशने को बाध्य हो जाते हैं कि आखिर हम चाहते क्या हैं। तो Renunciation दीवानों की सी बात प्रतीत हो सकती है सामान्य जन को। इब्ने इंशा कहते हैं, जब शहर के लोग न रास्ता दें, क्यों वन में न जा विश्राम करें, दीवानों की सी न बात करे, तो और करे दीवाना क्या। इंशा जी उठो अब कूच करो, इस शहर में जी को लगाना क्या। Renunciation यानी त्याग कहीं हमें उदार बनाता है, सुहृदय। जैसे शासक को अपनी निजी सुख सुविधा का परित्याग करना पड़ता है और सबकी सुरक्षा और हित का सोचना होता है। वास्तव में जब हम अपनी बुरी आदतों, क्रोध, लोभ, मोह, झूठ, असत्य, वैमनस्य, शिकायतें या रिसेंटमेंट को त्यजने लगते हैं या ऐसी जरूरत महसूस करने लगते हैं, तो ये परिचायक है Renunciation मार्ग के पथिक बन रहे हैं हम। छोड़ें जब अभिमान को, सुखी भया सब जीव, क्योंकि त्यज्य चीजों और आदतों को छोड़ने से भीतर जगह सुलभ हो जाती है सौहार्द, उदारता, सामुदायिकता की।
सुनिए गुण की वार्ता, औगुण लीजे नाही, हंस छीर को गहत है, नीर सुत्यागे जाहि। साथियों, Renunciation कोई विशिष्ट बाना पहनने का नाम नहीं है। Renunciation is an attitude, a way of life. जिंदगी में ऐसा मार्ग चुनना है जिसमें कुछ भी वांछना शेष नहीं रहती। हर अनुभव को जो जैसा उसका भाना समक्ष आए उसे समझना और यथावत स्वीकारना है Renunciation. हम मनुष्य योनि में भोगने के लिए आए हैं सब सुख जो भी हमें मिले, दुख जो भी नियति में हो, और इसी जीवन में यदि मन त्यज देता है, संभाव हो जाता है सुख दुख से उपजने वाली खुशी या उदासी के प्रति, तो ये इसी युग में मोक्ष की स्थिति है। जब तक ये या वो दुनियावी या आध्यात्मिक पाने की चाह बनी रहती है तो मन अटका ही रहता है, और जब इससे भी उठ जाता है तो सदगुरुओं उच्चस्थ एनर्जीज के संबल खुशी और आनंद का मार्ग सुलभ करते हैं। अपने कमेंट्स से जरूर अवगत करवाइएगा। जल्द ही फिर मिलेंगे। जय हिंद।